बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आज आप सब? आज का टॉपिक जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है पूछे जाने वाला कि जो Pregnancy के दौरान constipation का होना और उसका सलूशन क्या है, किस तरह से हम उसको जो है वो ख़त्म कर सकते हैं। जैसे कि आप सबको पता है Pregnancy बहुत ही स्पेशल टाइम होता है किसी भी फ़ीमेल के लिए और इसमें बहुत सारी मेडिसिन्स जो कि constipation को ठीक करती हैं वो हम नहीं ले सकते और constipation या कब्ज़ जो है वो वो Pregnancy में एक बहुत ही कॉमन जो है वो सिम्टम होती है। तो आज का जो टॉपिक है उसमें हमने देखना है कि कौन-कौन से तरीके हैं जिनको अडॉप्ट करने के बाद हम constipation को ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि आपने Pregnancy में जो लिक्विड इनटेक है उसको ज़्यादा करना है, ठीक है। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, जो जूस है, फ्लूइड है वो ज़्यादा लें आप, ठीक है। और जो है कोशिश करें निहार मुँह अगर आप पानी पी सकती हैं तो सुबह उठ के दो गिलास पानी के ज़रूर पिएँ, तो इससे ये है कि किसी हद तक आपको हेल्प मिल जाती है कि आपकी constipation कम हो जाए। दूसरा जो है कि वो ये है, बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है बात है वो मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, वो ये है कि आपने जो आपकी रूटीन है, आप जिस टाइम पे वॉशरूम जाती हैं उस टाइम को स्किप मत करें, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस होता है। जो डेफिकेशन की रिफ्लेक्सेस हैं वो उसी टाइम में आती हैं, तो कोशिश करें आप अपना टाइम जो है वो मिस आउट मत कीजिए। इसके अलावा जो है हम क्या ले सकते हैं स्पेशली constipation को ठीक करने के लिए Pregnancy में, वो ये है कि आप इसबगोल, जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, इसबगोल जो है बहुत सारी कंपनीज़ बनाती हैं, आपको खुला भी मिल जाता है। तो ये इसबगोल हस्क जो है ये सेफ़ है, आप Pregnancy में ले सकती हैं। नीम गर्म दूध में एक चम्मच इसबगोल का उसको हल करें, ठीक है, और उसके बाद आप उसको पी लें। इससे किसी हद तक आपकी constipation जो है वो ठीक हो जाती है। दूसरा जो है मैं आपको जैसे कि दिखाऊं, प्रोलेक्स सिरप आता है, ये आमतौर पर दिया जाता है, सेफ़ है, नेचुरल है और ये आपकी constipation को ख़त्म करता है। और इसके अलावा जो है हेल्दी डाइट लें, ठीक है, fiber इंटेक ज़्यादा करें, वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, उनका इस्तेमाल ज़्यादा करें, तो उससे आपकी constipation ऑटोमेटिकली ठीक हो जाती है। Thank you so much.